हरे कृष्ण, प्रेम से बोलिए जीवित वाहन भगवान की जय, जीतिया माँ की जय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में। आज कृष्ण पक्ष अश्विन माह की अष्टमी तिथि है और आज महापुण्य फलदायी जितिया पर्व है। ये जितिया पर्व देवतुल्य संतान को देने वाले माने जाते हैं। इस पर्व के प्रभाव से संतान दीर्घ आयु होते हैं, यानी कि लंबी उम्र होती है हमारे बच्चे की। यह सबसे कठिन व्रतों में से एक माना जाता है। ये पर्व बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये पर्व बहुत ही कठिन होता है और हमारे इंडिया की और ख़ास करके हम बिहार में रहते हैं, हमारे बिहार की एक भी ऐसी माँ नहीं होगी जो कि ये पर्व नहीं करती होगी। ये हर माँ, हर औरत जो प्रेग्नेंट होती है वो भी करती है। ये इतना ज़्यादा पवित्र है। तो चलिए हम इस फेस्टिवल को एंजॉय करते हैं बहुत ही ज़्यादा। तो आज ना ही खाई है, तो आज ना ही खाए के दिन बहुत ही ज़्यादा, यानी कि जितना आप सब्जी बना सकते हैं, जितना अच्छा खाना बना सकते हैं, बनाते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो हम बैगन का भुजिया बनाएंगे। तो बैगन को हम क्यूब साइज़ का काट लिए हैं और ये लहसुन है और इसे छोटे-छोटे पीसेस में काटना है। और ये मीडियम साइज़ का प्याज लंबे-लंबे पीसेस में हम काट लिए हैं। तो एक बड़ी चम्मच के लगभग हम ऑयल डालेंगे कढ़ाई में और हाफ टी स्पून हम इसमें जीरा और जो लहसुन था ना उसे छोटे-छोटे पीसेस में काट के हम हल्का सा जब ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें प्याज डालेंगे। और प्याज भी जब हल्का हल्का जब ब्राउन होने लगेगा उसके बाद हम इसमें अपना बैगन को डालेंगे और बैगन डाल करके इसे अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है और हल्का हल्का हम चलाते रहेंगे। उसके बाद जब मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें हल्दी पाउडर हाफ चम्मच डालेंगे और टेस्ट के अनुसार से हम इसमें नमक डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हम चलाते हुए हम इसे भुनेंगे और इसे कम से कम दो से तीन मिनट हम इसे फुल फ्लेम में रखेंगे। उसके बाद इसे हम मीडियम फ्लेम में हम भुनेंगे। उसके बाद जब आधा जब फ्राई हो जाएगा तब हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, तीखी वाली, हल्का सा आप जितना सा खाना पसंद करते हैं डाल के इसे हम चलाते हुए रहेंगे और इसे ढक करके फिर से दो से तीन मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे। जब ये पूरी तरह से परफेक्ट सॉफ्ट हो जाएगा तब ये हमारा भुजिया बनके तैयार हो गया। तो अब हम इसे अपने प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, ये बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से आप भुजिया बना करके ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए हम अगला प्रोसेस स्टार्ट करते हैं।
तो हम ये चटेल लिए हैं, तो चटेल को गोल गोल और पतले पतले पीसेस में हम काट लिए हैं और एक मीडियम साइज़ का प्याज है जो कि लंबे लंबे काटे हैं और दो से तीन हरी मिर्च है जिसे हम बीच से चीरा लगा दिए हैं जिससे कि ये फटे नहीं तेल में डालने के बाद। और चलिए तो कढ़ाई हम गैस पे चढ़ा लिए हैं, तो फिर वही एक चम्मच, एक बड़ी चम्मच के लगभग ऑयल डालेंगे और हाफ चम्मच जीरा और इसमें हरी मिर्च डालेंगे। जब ये हल्का सा ब्राउन हो जाएगा यानी कि फ्राई हो जाएगा तब हम इसमें प्याज डालेंगे और प्याज को भी बस हल्का सा सिर्फ इसका कलर चेंज होगा, उसके बाद हम अपने चटेल को इसमें हम डाल देंगे। और चटेल को इसमें डाल करके इसे भी अच्छी तरह से हमें फ्राई करना है। जब तक ये कुरकुरे और हल्का ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। जानते सबसे मेन बात, इतना काम किए ना आज कि इसमें नमक और हल्दी डालना तक हम भूल गए, लेकिन आप नहीं भूलिएगा और इसमें डालिएगा। जानते बिना नमक हल्दी डाले भी इतना स्वादिष्ट लगा ना कि आप एक बार ट्राई कीजिएगा ना तो खुद पता चल जाएगा। तो देखिए नमक हल्दी डालने का याद नहीं रहा, लेकिन लाल मिर्ची पाउडर हम <laughs> डाल रहे हैं लास्ट में। लाल मिर्ची पाउडर और ये धनिया पाउडर डाल के इसे हम फिर से अच्छी तरह से देखिए कितना कुरकुरेदार हो गया ना, हम एकदम ब्राउन हो गया। बहुत ही ये स्वादिष्ट लगेगा जब आप नमक हल्दी डाल करके इसे अच्छी तरह से पकाइएगा तो बहुत ही अच्छा बना है मेरा सब्जी, बिना नमक हल्दी का भी बहुत टेस्टी लगा। तो चलिए अब करेला का हम भुजिया बना लेते हैं। तो करेला को भी गोल गोल और पतले पतले पीसेस में हम काट लिए हैं और एक मीडियम साइज़ का प्याज हम लिए हैं जो लंबे लंबे पीसेस में है और उसी तरह से मिर्ची, मिर्ची के बीच में हमें चीरा लगा देना है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो फिर हम कढ़ाई को गैस पे चढ़ा दिए, एक बड़ी चम्मच के लगभग ऑयल, बस सेम कढ़ाई में ही सब चीज़ हम डाल दिए हैं और इसमें हाफ चम्मच जीरा और हम इसमें डाले हैं प्याज। जब ये हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें करेला डाल देंगे। करेला डाल करके तेल के साथ इसे अच्छी तरह से हम हल्का हल्का मिक्स कर देंगे। फिर इसमें हम नमक और हल्दी डालेंगे। उसके बाद हम इसे पकाएंगे, क्योंकि हम पिछले बार भी भूल गए थे, इस बार भूल ना जाए इसलिए पहले से ही हम डाल रहे हैं। नमक हल्दी हम डाल देंगे और फिर हम इसे मीडियम फ्लेम में हम इसे भूनेंगे जब तक कि ये भी कुरकुरे ना हो जाए, ब्राउन कलर का ना हो जाए, तब तक हम इसे फ्राई करते रहेंगे। और ये हरा मिर्च डालें और आपको दिखा भी नहीं पाए, अच्छा आप देख लीजिए, आप भी इसी तरह से डाल दीजिएगा। तो देखिए हमारा करेला का भुजिया तैयार हो गया। ये बहुत ही परफेक्ट भुजिया बना है, ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगा। जब आप गर्मा गर्म बना के खाइएगा ना तो आप जो करेला नहीं भी खाता है वो भी खाने लगेगा। तो चलिए अगला प्रोसेस करते हैं। ये आलू लिए हैं, दो से तीन आलू है मात्र। देखिए कितने पतले पतले साइज़ में हम काटे हैं। और ये मिर्ची है तो इसे भी उसी तरह से चीरा लगा लिए। जानते हैं ये इतना पतला पतला आलू जब कटा हुआ है तो इसका भुजिया कितना अच्छा लगेगा। इसके सामने में तो बेसन का जो भुजिया हुआ ना वो भी फेल हो जाएगा। तो देखिए हम इसमें दो बड़ी चम्मच के लगभग हम इसमें ऑयल डाले हैं और हाफ चम्मच जीरा और मिर्ची जो चीरा लगा के रखे थे। और जब हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें अपना आलू डाल देंगे। आलू डाल करके इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है, बिल्कुल कुरकुरे एकदम क्रिस्पी भुजिया की तरह, जो कि मार्केट में बेसन का भुजिया मिलता है ना उस तरह से। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। आप गरम गरम इसको खाइएगा तो लगेगा कि खा ले ही खा ले, इतना टेस्टी लगता है। तो हल्दी और नमक हम इसमें डाल दिए हैं। उसके बाद इसे मीडियम फ्लेम में आराम से भुनेंगे। इसको आराम से टाइम दीजिए, धीरे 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 ये अपने आप बिल्कुल कुरकुरे के फॉर्म में आ जाएगा और ये बहुत ही स्वादिष्ट परफेक्ट भुजिया बनके तैयार होगा। और इसे बनाने में भी कोई मेहनत नहीं लगता है, बस मीडियम फ्लेम में आप रखिए, सब्र के साथ आराम से आप इसे भुनिए और ये परफेक्ट भुजिया बनके तैयार हो गया। देख लीजिए कितना ब्राउन लग रहा है ना, बहुत ही अच्छा। तो ऊपर से हम धनिया पत्ता डाल दिए हैं बस इसकी गार्निशिंग के लिए। बहुत ही परफेक्ट हमारा भुजिया बनके तैयार हो गया। तो चलिए हम प्लेट में निकाल लेते हैं, मतलब सर्व करके आपको हम दिखाते हैं। तो प्लेट में हम निकाल लेते हैं। तो देख रहे हैं ना, देखते के साथ कितना लग रहा है अच्छा, एकदम ब्राउन ब्राउन एकदम कुरकुरे। तो ऊपर से हल्का सा धनिया पत्ता डाल के फिर से हम कुरकुरे यानी कि गार्निशिंग कर लेते हैं, आपको दिखा लेते हैं। तो ये कितना फ्रेश बना है ना, पूरा दानेदार अलग अलग, इतना पतला था फिर भी। तो चलिए झींगली का सब्जी बनाते हैं, जो कि इस पर्व में बहुत ही इम्पोर्टेंट किरदार निभाता है। तो ये झिंगली बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसे छील लेना है अच्छी तरह से, फिर इसे लंबे लंबे साइज़ में काटना है। और इसे बनाने के लिए आप हरी मिर्च नहीं लाल मिर्च लीजिएगा। तो हम दो लाल मिर्च ले लिए हैं, तो कढ़ाई पहले से चढ़ा दिए। इसमें हम एक चम्मच एक टेबल स्पून हम इसमें ऑयल डाले हैं। उसके बाद थोड़ा सा जीरा और लाल मिर्च डालें। उसके बाद अपना झिंगली जो काट के रखे थे उसे इसमें हम डाल देंगे और फिर हम इसमें नमक और हल्दी हल्का सा डालेंगे। ये तेल हल्का सा भी एब्जॉर्ब नहीं करता है, बिल्कुल कम से कम तेल में ये बन जाता है। ये बहुत ही परफेक्ट सब्जी है। तो चलिए इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम में हम इसे पकाएंगे।
तो इसे हम ढक के पकाएंगे क्योंकि ये पानी छोड़ेगा, तो मीडियम फ्लेम में है तो पानी छोड़ेगा, तो धीरे धीरे आराम से इसे हमें पकाना है। जब अच्छी तरह से पानी छोड़ देगा उसके बाद ये सॉफ्ट हो जाएगा, फिर पानी जल जाएगा, तो फिर ये हमारा सब्जी बन के तैयार हो जाएगा। देखिए कितना सा हो गया है ना, बहुत थोड़ा सा हो गया है। तो चलिए हम कम बना ही रहे क्योंकि इतना सब्जी बनाए और ये ऐसा जो सब्जी होता है ना बच्चे लोग ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, ये हम लोगों को सिर्फ पसंद आता है। तो ये बन के मेरा तैयार हो गया और जिसमें इसमें जितना भी तेल था ना सभी को हम निकाल के बाहर कर दिए। तो चलिए हम साग बनाते हैं। तो साग तो बहुत ही ज़रूरी है इस पर्व में। तो खाली खाली जो होता है ना ये नोनिया साग, ये हमारे इस जितिया पर्व में बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। तो ये खाली बनाने में पड़ता नहीं है, इसलिए हम गेंधारी का साग लिए हैं। तो गेंधारी के साग में हम ये नोनिया का साग मिक्स करके हम बनाएंगे, जिससे कि ये बिल्कुल परफेक्ट बहुत ही स्वादिष्ट ये साग बनेगा। तो हम सबको डाल दिए हैं। तो इसमें पहले से हम जो ऑयल डाले ना, ये ऑयल डालना नहीं था तो वो तो झींगली का बच गया था ना, इसीलिए हम उसी में डाल दिए हैं। और नमक हल्दी हम इसमें डाल करके इसे हम सिर्फ उबाल रहे हैं। नमक हल्दी डाल दिए हैं और इसमें हल्का सा सिर्फ पानी देंगे जिससे कि ये जले नहीं। मात्र एक टीस्पून के लगभग, तो छोटी सी कटोरी है, एक टीस्पून के लगभग हम इसमें पानी डाल करके इसे हम ढक करके पकाएंगे। तो इसे मीडियम फ्लेम में कम से कम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। जब इसे पानी अच्छी तरह से निकलने लगेगा ना, उसके बाद तब इसे फुल फ्लेम में कर देंगे और छलनी की सहायता से इसे अच्छी तरह से कूचते हुए इसे हम साग का फॉर्म में बना लेंगे, यानी कि सब्जी जैसा बन जाएगा, साग के जैसा जो बना हुआ साग रहता है उस तरह से। इसका सारा पानी हमें जला लेना है। तो देखिए बिल्कुल साग के जैसा हो गया, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, गल गया है। अब पानी भी हल्का सा, यानी कि पानी पूरी तरह से जल गया है। इसे हम निकाल लेंगे। इसे हम निकाल लेंगे अपनी कढ़ाई से। फिर कढ़ाई को साफ़ करके उसके बाद इसमें हल्का सा ऑयल डाल करके इसमें जीरा डालेंगे और इसमें हम लाल मिर्ची डालेंगे। और इसमें कोई मसाला मसाला नहीं डाला जाता, बस जीरा और लाल मिर्ची डालेंगे। उसके बाद जब ये पक जाएगा तो अपने साग को इसमें हम डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसी तरह से छलनी से कूचते हुए इसे बिल्कुल परफेक्ट साग हमें बना लेना है। इसमें ज़रा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए और परफेक्ट साग बन के तैयार हो जाना चाहिए। तो आप देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल परफेक्ट साग बन गया। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा तब पता चलेगा कि ये खाने में कैसा लगता है। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो ये साग बन के हमारा तैयार हो गया। तो आज हम साग के डंठल का सब्जी बनाएंगे।
अभी जो साग बनाए ना तो उसी का डंठल बचा हुआ था, तो उसी का हम आज सब्जी बनाएंगे, बहुत ही अच्छा। अब आपको डंठल फेंकने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो ये मीडियम साइज़ का हम प्याज लंबे लंबे पीसेस में काट लिया और एक टमाटर हम इसमें लिए हैं जो छोटे छोटे पीसेस में काट लिया, और ये लहसुन की कलियां हैं और इसे भी हम छोटे छोटे पीसेस में काट लिए। तो एक चम्मच के लगभग, यानी कि जो टेबल स्पून होता है उतना सा हम इसमें ऑयल डाले हैं। हाफ चम्मच यानी हाफ से भी कम जीरा और लाल मिर्च हल्का सा डाले हैं। उसके बाद जब ये चटक जाएगा, पक जाएगा, तब हम इसमें लहसुन डाल देंगे और लहसुन डालेंगे और ये भी हल्का सा जब ब्राउन हो जाएगा तब इसमें हम प्याज डालेंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। हल्का जब ब्राउन हो जाएगा उसके बाद हम इसमें साग के डंठल को इसमें हम डालेंगे, लेकिन उससे पहले हम टमाटर को डाल लेते हैं। टमाटर को भी डाल करके इसे हम भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें टेस्ट के अनुसार से नमक डालेंगे और सूखा मसाला ऐड करेंगे। तो हल्दी पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल करके इसे हम मिक्स कर लेंगे। जब ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा सारा मसाला हमारा, उसके बाद हम इसमें साग के डंठल को डालेंगे। तो डाल करके इसे मसाले के साथ अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसे हम ढक के कम से कम तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम में हम इसे पकाएंगे। देखिए ये आधा जब पक जाएगा उसके बाद इसे बीच-बीच में इसे बीच-बीच में चलाते रहना है। उसके बाद फिर से इसे ढक के कम से कम दो से तीन मिनट तक पकाए। इस बार बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, बिल्कुल अच्छी तरह से ये पक गया है। ये खाने में इतना टेस्टी लगेगा ना कि आप एक बार अगर ट्राई कीजिएगा या कि खा लीजिएगा तो बार-बार कहिएगा कि हमको यही चाहिए। और अब बर्बादी का भी कोई ज़रूरत नहीं, साग लाइए, डंठल लाइए, बस आराम से बनाइए और खाइए। तो चलिए मेरा खाना एकदम तैयार है। और ये जो हम दिखा रहे हैं ना, ये रोटी, ये है मड़वा का रोटी और ये रोटी हमारे पर्व में बहुत ही ज़रूरी होता है। और ये झींगनी का सब्जी। तो चलिए एंजॉय कीजिए अपने फेस्टिवल को।